यहां पर एक वाटर क्रॉसिंग है जो भी हम क्रॉस करेंगे नाला बंध है यह उपर से पूरे बहाव के साथ पानी आ रहा है और यहां पर यह बोलेरो थोड़े देर पहले ही आगे गई थी वो फस गई है और अभी इसको निकालना पड़ेगा यह जब तक निकालेंगे नहीं तब तक रास्ता आगे खुलेगा नहीं यह देखिए यह पहाड देखिए यह नेपाल है और हम लोग अभी इंडिया में है तो कैसा अनुह लग रहा है अध्भुद ना अभी देखिए यहां पर रेस्क् प्रॉशिंग में इसको निकालना पड़ेगा रेस्क्व करना पड़ेगा और आगे लेकी जाना पड़ेगा भुष अभी इसको रेस्क्यू किया जा रहा है बॉलेरो को पीछे से केbles लगाके तोचन केबल जिसको कहते है वो लगा के वो पीछे जो खड़ी बोलेरो है वो इसको खीचेगी तो ये रिवर्स में जाएगी पीछे और वो भी गाड़ी रिवर्स में जाएगी और फिर ये गड़े के बाहर निकालके फिर पूरे फोर्स में गाड़ी यहां से निकालके ऐसे आगे लेके जाएंगे ये जो 4x2 है उसको यहां पे पाक कर देंगे और अपनी 4x4 आगे आएगी और 4x4 फोर लो एंगेज करके गाड़ी इसको खीचेगी ये देखिए ये इस तरह से गाड़ी लाइव रेस्क्यू आपरेशन आपके सामने ये आगे अपनी 4x4 और ये जा रही है यहां पे बलेरों को पीछे से टो करने के लिए ये जद ज़्यदा नजदीक लिए गाड़ी ताकि वो जो बेल्ट है वो तूटे नहीं ये अब रेस्क्यू आपरेशन चल रहा है जो बलेरों आगे फसी हुई है उसको हमारी कैंपर वैन 4x4 होने के कारण पीछे से टो करके गड़े में से निकालेगी पीछे लाएगी और फिर वो गाड़ी एक ही स्पीड में तुरंक आगे ले लेंगे अब देखते हैं कैसे चलता है अभी ये लोग जो तो रोप है वो तो रोप अटाच कर रहे है आगे वाली बलेरों से पीछे वाली बलेरों कैंपर के उपर ये महिंद्रा की गाड़िया ये इतनी रोबस्ट है ये सारे टेरेन पे पुरूण गाड़िया है खास करके जो महिंद्रा बोलेरो कैमपर 4x4 बहुत ही बड़िया गाड़ी है ठैंक्स महिंद्रा ऐसी गाड़िया भारत के लिए बनाने के लिए और ये शुरू हो चुका है रेस्क्यू उपरेशन ये देखिए आप येस ये अभी कैमपर खीच रही है बोलेरो को बोलेरो ने भी रिवर्स गियर डाला हुआ है येस आर्पेम बढ़ा रहा है कैमपर ने टोर लो एंगेज किया है टोर लो एंगेज करके कैमपर खीच रही है और ये बोलेरो निकल चुकी है बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया से rescue कर लिया है बोलेरो 4x4 camper सुभाज जी ने गाड़ी निकाल लिया है और ये बोलेरो बाहर आ गई है उगड़े में से ग्रेट, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया इस तरह से यह खोल देंगे अभी हुक और अभी हमारा टॉन है कैंपर वैन का यहां से जाने का और अभी यह जा रही है बोले रो डाइरिक्ट अभी फुल आर्पीम में गाड़ी लेके जा रहे और यह गाड़ी निकल चुकी है बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया वेरी ना इंगेज करके आ चुकी है वाटर क्रोसिंग में से मेरो तो पैर ही गिले हो गया यहां पर आते आते यह आ चुकी है हमारी कैंपर और यह आ रही है पीछे की गाड़ी यह है वाटर क्रोसिंग यहां पर इस तरह यह रेस्प्यू ऑपरेशन समाप्त हुआ है गाड़िया नि झाल झाल